हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है बहुत ही बढ़िया होंगे। फ्रेंड्स, आज हम पढ़ने वाले हैं जनरल स्टडीज़ का practice set नंबर 18 और ये सभी practice sets आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट और वेरी यूजफुल होंगे। आप कोई सा भी गवर्नमेंट एग्जाम देना, एलटी ग्रेड दो, GIC lecturer दो, यूपीपीएससी दो, यूपीएससी दो, सभी जगह आपके काम आने वाले हैं practice sets. तो यहाँ आपने ध्यान से समझना है, प्रॉपर आपने नोट्स तैयार करना है। क्लियर है? तो गाइज स्टार्ट करते हैं हम अपनी आज की क्लास को। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा, यात्रियों के सम्राट के नाम से किसे जाना जाता है? तो राइट आंसर हेन सांग को यात्रियों के सम्राट के रूप में जाना जाता है। और हेन सॉन्ग किसके कार्यकाल में आया था? तो इसे भी आपने याद रखना है, हेन सॉन्ग हर्षवर्धन के कार्यकाल में आया था। और हेन सॉन्ग ने कौन सी बुक लिखी है? सी यू की। कौन सी बुक लिखी? सी यू की। इसे भी आप लोग याद रखेंगे। और किसके समय आया था? हर्षवर्धन के समय में आया था। हर्षवर्धन से भी आपको क्वेश्चन याद रखना है कि हर्षवर्धन का कोर्ट पोएट कौन था? तो बाणभट्ट था। कौन था? बाणभट्ट। इसका कोर्ट पोएट था किसका? हर्षवर्धन का। और बाणभट्ट ने क्या लिखा? हर्षचरित लिखा। इसे याद रखना, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। वहीं आपको अल बरूनी से क्या याद रखना है कि अल बरूनी ने कौन सी बुक लिखी? किताब उल हिंद लिखी है अल बरूनी ने। और ये किसके साथ आया था? महमूद गजनवी के साथ आया था। किसके साथ? महमूद गजनवी के साथ आया था। और वहीं मेगास्थनीज से आपको याद रखना है कि मेगास्थनीज ने कौन सी बुक लिखी? तो मेगास्थनीज ने इंडिका बुक लिखी है, इसे आपने याद रखना है। और मेगास्थनीज सेलुकस निकेटर का राजदूत था। क्या था? राजदूत था। और ये किसके दरबार में आया था? चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था। और चंद्रगुप्त मौर्य ने किस वंश की स्थापना की थी? तो मौर्य वंश की स्थापना किसने की थी? चंद्रगुप्त मौर्य ने। और चंद्रगुप्त मौर्य के गुरु का नाम क्या था? चाणक्य। चाणक्य। और चाणक्य ने कौन सी बुक लिखी? अर्थशास्त्र। इसे भी आपने याद रखना है। और वहीं अंतिम मौर्य शासक कौन था? बृहद्रथ अंतिम मौर्य शासक था, जिसके सेनापति पुष्यमित्र शुंग ने मारकर किस वंश की स्थापना कर दी? शुंग वंश की स्थापना कर दी पुष्यमित्र शुंग ने। इसे आपने याद रखना है। वहीं फाह्यान से आपको याद रखना है कि फाह्यान भी एक चीनी यात्री था और ये किसके दरबार में आया था? चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में आया था। इसे आपने याद रखना है। और इसकी बुक कौन सी है? फू यू की बुक है फाह्यान की। इसे भी आपने याद रख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस्लाम धर्म में खलीफा पद कब तक रहा? तो राइट आंसर 1924 तक इस्लाम धर्म में खलीफा पद रहा और खलीफा हजरत मोहम्मद साहब के उत्तराधिकारी कहलाते थे। 1924 में तुर्की के शासक मुस्तफ़ा कमाल पाशा ने कमाल पाशा ने क्या किया? खलीफा के पद को खत्म कर दिया। और वहीं इस्लाम धर्म की स्थापना किसने की थी? हजरत मोहम्मद साहब ने। इसे भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, तानसेन का वास्तविक नाम क्या था? तो राइट आंसर रामतनु पांडे तानसेन का वास्तविक नाम था। और तानसेन अकबर के दरबार में नौ रत्नों में से एक थे। वहीं तानसेन का जन्म कहाँ हुआ था? ग्वालियर में, यानी कि मध्य प्रदेश में। इसे भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, नेपोलियन बोनापार्ट फ्रांस का सम्राट कब बना? राइट आंसर 1804 में नेपोलियन बोनापार्ट फ्रांस का सम्राट बनता है। और वहीं इसकी मृत्यु कहाँ होती है? सेंट हेलेना में। इसे याद रखना है, बिल्कुल याद रखना ही है क्योंकि ये क्वेश्चन डायरेक्ट क्वेश्चन है। सेंट हेलेना आइसलैंड में इसकी मृत्यु हो जाती है नेपोलियन बोनापार्ट की। और भारतीय नेपोलियन के नाम से किसे जाना जाता है? तो वो है समुद्रगुप्त। समुद्रगुप्त को भारतीय नेपोलियन के नाम से जाना जाता है। और गुप्त वंश की स्थापना किसने की थी? श्री गुप्त ने। इसे भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मिर्जा गालिब किसके समकालीन थे? राइट आंसर बहादुर शाह द्वितीय के समकालीन थे मिर्जा गालिब। कई बार आपको बहादुर शाह जफर में मिल सकता है, तो दोनों राइट आंसर होगा। क्लियर है? बहादुर शाह द्वितीय के समकालीन कौन थे? मिर्जा गालिब। और बहादुर शाह द्वितीय की मृत्यु कहाँ होती है? यंगून में। इसे भी आपने याद रखना है। और यंगून कहाँ है? म्यांमार में है। यह आपके लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मद्रास राज्य का नाम बदलकर कब तमिलनाडु रख दिया गया था? राइट आंसर 1968 में मद्रास राज्य का नाम बदलकर तमिलनाडु रख दिया गया है। वेरी इंपॉर्टेंट है। और एक क्वेश्चन यहाँ से आपको बताता हूँ कि पहला भाषाई राज्य कौन सा था जो कि भाषा के आधार पर बना था? तो वो था आंध्र प्रदेश। कब बना था? उन्नीस सौ तिरपन में। अब जो तेलुगु बोलते थे वो क्या बने? आंध्र प्रदेश राज्य कहलाए। और वहीं जो तमिल बोलते थे वो राज्य कौन सा बना आपका? मद्रास राज्य बनता है। तो पहला राज्य कौन सा रहा? आंध्र प्रदेश। इसे आपने याद रखना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत पंचायती राज प्रणाली लागू की गई? तो राइट आंसर राज्य के नीति निर्देशक तत्व यानी कि डीपीएसपी। डीपीएसपी के तहत पंचायती राज को लागू किया गया। और डीपीएसपी कहां से लिया गया है? तो आयरलैंड से लिया गया है। कहां से लिया गया है? आयरलैंड से लिया गया है। और ये संविधान के पार्ट फोर में है। कौन से पार्ट में है? पार्ट फोर में है। और आर्टिकल की बात करें तो 36 से आर्टिकल इक्यावन तक है DPSP, इसे भी याद रखना है। और पहली बार पंचायती राज कब लगाया गया? तो वो लगाया गया 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को। कहाँ पर? आपके राजस्थान राज्य के नागौर जिले में लगाया जाता है, इसे भी याद रखना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सरकार को कानूनी विषयों पर कौन परामर्श देता है? तो राइट आंसर अटॉर्नी जनरल भारत सरकार को कानूनी विषयों पर परामर्श देता है। और यह क्या होता है? भारत सरकार का पहला विधि अधिकारी होता है और यह ना तो संसद का सदस्य होता है और ना ही किसी मंत्रिमंडल का सदस्य होता है, फिर भी वह संसद में पार्टिसिपेट कर सकता है, इसे भी ध्यान रखना है। इसकी नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? राष्ट्रपति के द्वारा इसकी नियुक्ति की जाती है, यह आपके लिए इंपॉर्टेंट है। महान्यायवादी का जिक्र किस आर्टिकल में है? तो आर्टिकल 76, इसे भी याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य अस्त होने के समय लाल रंग क्यों दिखाई देता है? राइट आंसर प्रकीर्णन के कारण सूर्य लाल रंग दिखाई देता है, इसे आपने याद रखना है। और सूर्य अस्त और उदय यानी कि सनराइज और सनसेट होने से पहले और बाद में 2 मिनट तक दिखाई देता है, इसे भी आपने याद रख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बंकिम चंद्र का उपन्यास आनंद मठ किससे संबंधित है? राइट आंसर सन्यासी विद्रोह से संबंधित है बंकिम चंद्र का उपन्यास आनंद मठ। और आनंद मठ से क्या लिया गया है? वंदे मातरम। क्या लिया गया है? वंदे मातरम। कहाँ से लिया गया? आनंद मठ से, इसे आपने याद रखना है। और लिखा है किसने? बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने आनंद मठ लिखा है। और पहली बार वंदे मातरम को कब गाया गया? अठारह सौ छियानवे में पहली बार वंदे मातरम को गाया गया, इसे भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, उत्तरी अमेरिका के तट से गुजरने वाली ठंडी महासागरीय धारा क्या है? तो राइट आंसर लैब्राडोर धारा महासागरीय धारा है जो अमेरिका के तट से गुजरती है, इसे याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पनामा नहर किन दो सागरों को जोड़ती है? तो इसका राइट आंसर कैरिबियन सागर और प्रशांत महासागर को पनामा नहर जोड़ती है, इसे भी याद रखना होगा। और वहीं प्रशांत महासागर से आपको याद रखना है कि प्रशांत महासागर दुनिया का सबसे बड़ा महासागर है और प्रशांत महासागर में ही मैरियाना ट्रेंच है। कौन सा ट्रेंच? मैरियाना ट्रेंच कहाँ है? प्रशांत महासागर में। इसको मरियाना गर्त के नाम से भी जाना जाता है हिंदी में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, उच्च तापक्रम को मापने का यंत्र क्या है? तो राइट आंसर पायरोमीटर का यूज किया जाता है हाई टेम्परेचर को मेजर करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोहनजोदड़ो को किस अन्य नाम से भी जाना जाता है? राइट आंसर मृतकों के टीला के नाम से मोहनजोदड़ो को जाना जाता है, इसे याद रखना है। और मोहनजोदड़ो आईवीसी यानी कि इंडस वैली सिविलाइजेशन सिंधु घाटी सभ्यता में दूसरा खोजा गया शहर था और इसकी खोज कब होती है? 1922 में इंडस रिवर के किनारे इसकी खोज होती है। और इसकी खोज किसने की थी? राखल दास बैनर्जी ने की थी, इसे भी आपने याद रखना होगा। और पहला शहर कौन सा खोजा गया था? हड़प्पा 1921 में दयाराम साहनी के द्वारा रावी नदी के किनारे खोजा गया था हड़प्पा, इसे भी याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जर्मन सिल्वर में कौन-कौन से तत्व पाए जाते हैं? राइट आंसर जस्ता, तांबा और निकल जर्मन सिल्वर में पाया जाता है। अब स्टूडेंट को डाउट आता है यार यहाँ तो सिल्वर है तो सिल्वर भी होगा, बट सिल्वर नहीं होता। क्या होता है? Zinc, copper and nickel German silver में पाया जाता है, इसे याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त का कौन सा अवयव शरीर के अंगों तक ऑक्सीजन पहुंचाता है? राइट आंसर इसका क्या होगा? आरबीसी। अब रक्त के अवयव कौन से होते हैं? आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स होते हैं, इसको याद रखना है। वहीं रक्त में क्या पाया जाता है? प्लाज्मा भी पाया जाता है। तो आरबीसी क्या पहुंचाता है? ब्लड में ऑक्सीजन पहुंचाता है, इसे याद रखना है। आरबीसी का लाइफ स्पैन कितना होता है? 120 डेज का आरबीसी का लाइफ स्पैन होता है, यानी कि इतने दिन तक ये जिंदा रह सकता है आरबीसी। अब वहीं ब्लड का रंग लाल क्यों होता है? हीमोग्लोबिन के कारण। और ब्लड में क्या पाया जाता है? आयरन पाया जाता है, इसको भी याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जातीय संसद किस देश की संसद का नाम है? राइट आंसर बांग्लादेश की संसद का नाम क्या है? जातीय संसद, इसे याद रखना है। और बांग्लादेश को पहले पूर्वी पाकिस्तान के नाम से जाना जाता था, जो कि पाकिस्तान का एक हिस्सा था। पाकिस्तान के दो हिस्से थे, पश्चिमी पाकिस्तान, पूर्वी पाकिस्तान, और बांग्लादेश पूर्वी पाकिस्तान था। जो प्रेजेंट टाइम में पाकिस्तान है उसको पश्चिमी पाकिस्तान के नाम से जाना जाता था। परंतु बांग्लादेश 26 मार्च 1971 को आज़ाद हो जाता है पाकिस्तान से और क्या बन जाता है? बांग्लादेश। वहीं बांग्लादेश की कैपिटल क्या है? ढाका, इसे भी याद रखेंगे। और बांग्लादेश का राष्ट्रीय गान किसने लिखा है? रविंद्रनाथ टैगोर ने। और बांग्लादेश का राष्ट्रगान क्या है? आमार सोनार बांग्ला, इसे भी याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुखबरात किस देश की गुप्तचर संस्था है? राइट आंसर मिस्र की गुप्तचर संस्था कौन सी है? मुखबरात, इसे याद रखना है। और मिस्र की सभ्यता इंडस वैली सिविलाइजेशन के कंटेम्प्ररी सिविलाइजेशन है, यानी कि समकालीन सिविलाइजेशन कौन सी है? इजिप्ट की सभ्यता। और ये सभ्यता किस नदी के किनारे विकसित हुई थी? नील नदी के किनारे। और नील नदी दुनिया की सबसे लंबी नदी है, इसे भी याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है? तो right answer B twelve vitamin में कोबाल्ट पाया जाता है, इसको आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी सबसे प्राचीनतम पर्वत श्रेणी है? तो राइट आंसर इसका क्या होगा? इसको आपने कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन, एक्स-रे की खोज किसने की थी? ये क्वेश्चन मैंने आपसे कल पूछा था और इसका बहुत सारे कैंडिडेट्स ने राइट आंसर कमेंट भी किया है। तो गाइज जिन्होंने नहीं किया वो भी कमेंट किया करो राइट आंसर क्या होगा। और इसका राइट आंसर क्या होगा? रॉन्टजन ने एक्सरे की खोज की थी। वहीं क्यूरी ने किसकी खोज की थी? रेडियम की। न्यूटन ने गति का नियम दिया था और एडिसन ने बल्ब का आविष्कार किया था। इन सभी पॉइंट्स को भी आपने याद रख लेना है। सो गाइज ये थे आज के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और होप सो फ्रेंड्स ये सभी क्वेश्चन आपको समझ में आ रहे होंगे। आप इनके नोट्स बनाइए, अपनी तैयारी कीजिए, क्योंकि इस बार जीतना है, इस बार आपको नौकरी लेनी ही लेनी है। So guys thank you very much, best of luck for your exam. Share and subscribe next fame.